मारूती ने भारत में ग्रैन विचारा की लांचिंग के बाद अब कमपनी ने अपनी सबसे ज्यादा बिकने वाली ओल्टो के नए वीरियन को लांच करने के तैयारी कर ली है उमीद है इसे अगले महीने पेश किया जा सकता है साल 2000 में लांच की गई मारूती की ओल्टो कुछी सालों में देश की सबसे ज्यादा बिकने वाली कार बन गई थी 20 सालों में कमपनी ने ओल्टो की 40 लाग से ज्यादा कारे बेची है हाला कि फिर इसकी सेल में गिराबट आने लगी लेकिन अब एक बाब फिर यह कार नए अफ़तार में दस्तक देने वाली है रिपोर्टो में का गया है कि मारूती ने नए ओल्टो की टेस्चिंग शुरू कर दी है लीग हुई तस्वीरों में टेस्चिंग की दोरान इसकी छलग भी डिख चुकी है नए ओल्टो में इंजन से लेकर डिजाइन तक में कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं इस कार के लीग रिपोर्टो की माने तो ओल्टो के आने वाला वेरियंट पुराने मॉडल से अलग होगा ब्यूरो रिपोर्ट इमस्चीवी दिल्डी